बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Fooddish. आज हम Fooddish पे बहुत मज़े का एक और केक बनाने जा रहे हैं, dates एंड almond cake. खजूर और बादाम के साथ एक हेल्दी सा केक बनाएंगे जो कि आप किसी भी मौके पे यूज़ कर सकते हैं और मज़े से इसको बना सकते हैं, खा सकते हैं। ये केक हम विदाउट ओवन बनाएंगे और आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा लग रहा है और आपको बनाने में भी इसका और खाने में बहुत मज़ा आएगा। और स्पेशली जब आप चाहें कि कोई डिफरेंट फ्लेवर का केक हो तो ये आपको बहुत एक सूटेबल ऑप्शन लगेगा क्योंकि इसके अंदर मैंने इलायची एसेंस भी ऐड किया है। तो वीडियो को आपने एंड तक देखना है ताकि आप पूरी रेसिपी को फॉलो कर सकें और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कर कर दीजिएगा। सबसे पहले हम लेंगे दो अंडे और इनको बीट करेंगे फॉर वन टू टू मिनट्स। एक मिनट के लिए मैं बीट करूँगी बस इनको इस तरह से। आज मेरे पास थोड़ा टाइम कम था तो मैंने इलेक्ट्रिक बीटर यूज़ कर लिया है। आप सेम रिज़ल्ट्स ले सकते हैं, हैंड बीटर से भी, हाथ से भी बीट कर सकते हैं इसको। और ये है कि वो आपको तकरीबन दस से बारह मिनट मुसलसल बीट करना पड़ेगा, फिर आपका ये सेम रिज़ल्ट आएगा जो कि मैं आपको दिखाऊंगी। एक मिनट बीट करने के बाद इसके अंदर हम डाल देंगे half cup की चीनी। इसको मैंने पीसा नहीं है, बस ऐसे ही मैंने डाल दिया जैसा कि अभी मैं आपको बता रही थी कि ज़्यादा आपको टाइम नहीं लगेगा इसके लिए। और तकरीबन सात से आठ मिनट तक इसको मैंने बीट किया है और ये इसका क्रीमी टेक्सचर आ गया है। सिर्फ ऑयल, वो हमारी चीनी है और अंडे हैं। ऑयल अभी हमने इसके अंदर ये वन थर्ड कप ऑयल हमने ऐड कर दिया है इसके अंदर। इस तरह से इसको भी एक से डेढ़ मिनट के लिए मिक्स कर लेंगे और बीट कर लेंगे। इस तरह से जो आपको नज़र आ रहा है फ्लफ़ी सा फोमी टेक्सचर इसका, आपने भी ऐसा ही बनाना है। इसके बाद हम क्या करेंगे, एक कप मैदा लेंगे और उसको जो है Baking powder और Baking soda डाल के उसको छान लेंगे। ये आपने डालना है वन टीस्पून Baking powder और इसके बाद आपने डालना है half teaspoon Baking soda. और अब आपने इसको अच्छे से छान लेना है ताकि ये दोनों चीज़ें मिक्स हो जाएं। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर दें और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। हमने जो मैदा और Baking powder का मिक्सचर बनाया था, केक बैटर बनाया था, उसके अंदर डाल देंगे इसको। पहले हम बिना इलेक्ट्रिक बीटर को ऑन किए इसको मिक्स करेंगे और थोड़ा मिक्स हो जाए तो फिर बीटर को ऑन करेंगे ताकि मैदा बाहर की तरफ उड़े नहीं। इस तरह से आपने इसको मिक्स कर लेना है। ये देखिए, इसी तरीके से आप इसको हैंड बीटर से भी कर सकते हैं बहुत आराम से। मैदा बहुत ज़्यादा बीट नहीं करना आपने। और उसके बाद आपने इसमें वन फोर्थ कप दूध ऐड कर दिया।
और अब इसको एक मिनट के लिए बस आप मिक्स करेंगे, बहुत ज़्यादा बीटिंग एक मिनट से भी कम करेंगे। मैदे को बहुत ज़्यादा बीट करने से केक जो है वो सख्त हो जाता है। तो अब जो बाकी की मिक्सिंग है वो मैं स्पैचुला की मदद से करूँगी। आपने भी हैंड बीटर से कर लेनी है या स्पैचुला से कर लेनी है। ज़्यादा इसको आपने बीट नहीं करना है मैदा डालने के बाद। ये बस अच्छे से जब हमारा मिक्स हो गया तो हमने इसको ख़त्म कर देना है बीटिंग को। और अब हम बाकी का काम जो है वो स्पैचुला या बीटर की मदद से, हैंड बीटर की मदद से करेंगे। ये हाफ़ टी स्पून मैंने इसके अंदर इलायची इसेंस डाला है और अगर आपके पास ये इसेंस नहीं है, कोई और है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगता है, चाहे वो कोकोनट है, चॉकलेट इसेंस है, वनीला इसेंस है, कुछ भी। तो ये हाथ से अब मैंने इसको मिक्स किया है, बाकी का मैंने इसको बीटर हटा दिया है। इसके बाद ये मेरे पास खजूरें हैं जो कि मैंने बारीक काटी हुई हैं और बादाम है। इसके ऊपर मैंने वन टेबल स्पून जो है वो थोड़ा तकरीबन वन टेबल स्पून खुश्क मैदा जो है वो लेकर मैंने इसके ऊपर छिड़का है। इसको अच्छे से मैं उसके अंदर मसल रही हूँ, मिक्स कर रही हूँ। इससे ये होगा कि जब हम बैटर में खजूरें और ये जो बादाम है वो मिक्स करेंगे तो वो तह में नहीं बैठेंगे। अदरवाइज़ अगर आप ऐसे ही डाल देंगे तो जब केक फूलेगा तो ये सारी चीज़ें तह के अंदर चली जाएंगी और पूरे केक में मिक्स नहीं होंगी। तो ये स्टेप आपने मिस नहीं करना है। इसी तरीके से अच्छे से करके मैदे में मिक्स इन चीज़ों को तो फिर आपने मसल मसल के उसके अंदर डालना है। बस ड्राई मैदा अंदर नहीं जाना चाहिए, बस ये चीज़ें जो है वो ऊपर ऊपर से उठा के आपने खजूरें और मैदा जो खजूरें और बादाम जो है वो डाल देने हैं। ये नीचे जो मैदा है वो मैंने छोड़ दिया जो एक्स्ट्रा था। हल्के हाथ से बस एक से दो दफ़ा आपने इसको हिलाना है, ज़्यादा मिक्सिंग नहीं करनी वरना सारी चीज़ें नीचे बैठ जाएंगी। एक छोटा पैन ले लिया है हमने, सिक्स इंचज़ पैन है ये, और आपने इसको ग्रीस करके बैटर बटर पेपर लगा दिया और बैटर ऐड कर दिया इसके अंदर। ये टेक्सचर और इसका क्रीमी टेक्सचर आपको नज़र आ रहा है कि कितनी कंसिस्टेंसी है। ये सारा पैन में साफ़ करके मैंने सारा बैटर इसके अंदर ऐड कर दिया है। टॉप सरफेस पे हम बारीक कटी हुई खजूरें और बादाम ऐड कर देंगे। इस तरह से जो बाकी मैदा बचा था उसके अंदर मैंने हल्की सी कोटिंग कर ली है इसकी, ताकि ये भी नीचे ना बैठें। अब ये इस तरह से आपने खजूरें ऊपर ऐड करते जाना है और अच्छी सी कोटिंग कर लेनी है, गार्निशिंग कर लेनी है इसकी इस तरीके से। पैन को प्री हीट करने के लिए मैं पहले ही रख देती हूँ जब मैं बैटर बनाना शुरू करती हूँ। हल्की आंच पे आपने इसको बेक करना है फोर्टी मिनट्स के लिए, forty to five minute, forty five minutes लग सकते हैं। चेक कर लीजिए लीजिएगा। अब मेरे ख्याल से जो टाइम जो है वो फोर्टी मिनट तो मेरा हो चुका है। अब मैं केक को चेक करती हूँ, अगर तो स्टिक हमारी साफ़ आ गई तो it means हमारा केक जो है वो रेडी है। माशाल्लाह देखिए कितना खूबसूरत कलर आया है उसका, और हमारे जो खजूरें और बादाम हैं वो बिल्कुल भी नीचे तह में नहीं बैठे और बहुत अच्छा लग रहा है हमारा केक। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इलायची की। यहाँ पर एक लाइक तो बनता है, लाइक कर दे मेरी वीडियो को।
और सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, ताकि आप ऐसी ही बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस देखते रहें। ये देखिए मैंने स्टिक लगाई है इसके अंदर और केक बिल्कुल रेडी है। मुझे आइडिया हो चुका था केक बन चुका है। बहुत अच्छा खूबसूरत इसका कलर और खुशबू आ रही है। आप खुद देख सकते हैं कैसा लग रहा है आपको। किसी भी बेकरी के केक से भी बहुत अच्छा लग रहा है और हेल्दी है, साफ़ सुथरा है, आपने ख़ुद बनाया है, आपको आइडिया है कि इसके अंदर आपने क्या डाला है और आपको बिना किसी शक शुबहात के आप इसको इजीली खा सकते हैं। देखिए कितना अच्छा राइज़ हुआ है हमारा केक और बहुत अच्छा उसका कलर आया है। आप ज़रूर बनाइएगा और मुझे बताइएगा कि ये फ्लेवर आपको कैसा लगा। इलायची फ्लेवर का केक आपने शायद पहले नहीं खाया होगा तो आप ये वाला केक ज़रूर बनाइएगा और आपको आइडिया होगा कि कितना मज़े का है। इसको हम कट कर लेते हैं और फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि कितना सॉफ्ट और कितना राइस हुआ हुआ है हमारा केक माशाल्लाह से। तो ये देखें, हाँ हो गया हमारा केक कट और अल्हम्दुलिल्लाह देखिए कितनी अच्छा राइस हुआ हुआ है और बहुत अच्छा इसका स्पॉन्ज बना हुआ है, बहुत अच्छी फ्लफीनेस इसकी आई हुई है। ये देखिए सिर्फ एक कप केक मैदे से हमने इतना अच्छा इतना बड़ा सा केक बना लिया है। ये मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितना सॉफ्ट है। ये चेक करें, बिल्कुल सॉफ्ट है हमारा केक। ये इसका स्पॉन्ज आप चेक करें, बिल्कुल भी दब नहीं रहा और बहुत अच्छा है। और I hope आपको बहुत अच्छा लगेगा, आप ज़रूर बनाइएगा और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये फ्लेवर कैसा लगा और आपके फैमिली को, फ्रेंड्स को, घर वालों को ये आपको कैसी जो है वो अप्रिसिएशन मिली। ये अब हम इसको, मैं इसके बाकी के भी पीस कट कर दूँगी और फिर मेरी फैमिली इसको एंजॉय करेगी। I hope आप भी इंजॉय करेंगे। ये देखिए मैंने पीसेस इसके कट कर दिए हैं और कौन कह सकता है कि ये केक जो है वो किसी बेकरी में नहीं बल्कि घर में बना है, वो भी विदाउट अवन। तो दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। ये देखें मैं आपको एक और पीस दिखाती हूँ, केक हमारा कितना सॉफ्ट है। ये देखें इसके अंदर जो है वो खजूरें और बादाम भी हमें नज़र आ रहे हैं जो कि तह में बिल्कुल नहीं बैठे और बिल्कुल सॉफ्टनेस आप इसकी फ़ील कर सकते हैं। ये देखें ये टी टाइम के लिए बेस्ट ऑप्शन है और ये बिल्कुल 45 मिनट्स में बन गया है। तो अगर आपके गेस्ट आने वाले हों तो आप इजीली इसको फटाफट बना सकते हैं। इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जो आप घर में ला के नहीं रख सकते। तो सॉफ्टनेस चेक कर लिया आपने इसकी और कलर भी देखें, खुशबू तो मुझे बहुत अच्छी आ रही है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।